बिहार से बहुत बड़ी खबर दोस्तों और दिल्ली से भी और मुंबई के स्टोक मार्केट में जो दिगज कमपनी अडानिक ग्रूप की सुनवाई 12 माई को हुने वाली है दोस्तों और 12 माई को सुप्रीम कोट में सुनवाई से पहले एक हजार करोड का इन्वेस्टमेंट बिहार में अडानिक ग्रूप करने के लिए एग्रिमेंट पाइनल बुच्ट तो आपको क्या लगता है सुप्रीम कोट में जो बड़े बड़े वकील बड़ी बड़ी संस्था है जो पोजिटिव रूप से सचाई क्या है उसकी बहुत बड़े बड़े वकील जच इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर और कामत जैसे शेर बजार के बड़े जनकार लॉयर का बहुत सारी कंपनियों की केसेज लड़ते हुए एक से बढ़कर एक दिगेज कोई मामुली बात नहीं जोस्तों सिरियस बात है लेकिन ये सेर बजार में हम एक इन्वेस्टर और रिटेलर सिर्फ देखते हैं कि क्या खबर है और खबरों पे बहुत सारे खेल हो जाते हैं दोस्तों तो खबर को छोड़िए जो सामने उसको देखिए अडानी ग्रूप आने वाले 2030 तक फिर वही रहेंगे दोस्तों जहां पे थे क्योंकि ये जो आरोप ब्लेम और जो प्रब्लम आई स्टोंक मार्केट में सेर धारकों के साथ हकीकत क्या है सामने आना चाहिए लेकिन उसके बाद भी देखते हुए ये रहा है कि आज के डेट में अगर आप नए सेर धारक है ते ये वीडियो जरू देखिए आडानी ग्रूप के स्टोंक्स में आपको रडार पे रखना चाहिए दोस्तों 15 जुन के बाद आख बन करकर ये सभी माल उठाते रहो दोस्तों जी हाँ 15 माई से पहले सभी स्टोप खाली कर दिना है और 15 जुन के बाद से स्टोप मार्केट माल जो है वडाम में भरते रहना दोस्तों बिहार में एक हजार क्रोड का इंवेस्टमेंट ये दर्साता है कि अडानी ग्रूप की जो पकड़ है जो उसकी मजबूती है देश के लिए राष्ट के लिए हित में जो काम कर रहा है पर्मोटर की जो हिश्चेदारी है उसको अपना पोजिटिव और हकिकत जो है दर्सार है शेर बजार में जो आज का प्राइस दिख रहा है हकिकत अब सामने आया है तो आज का जो इस्टोक जितने भी प्राइस है आडानी विलमार आडानी पावर आडानी ट्रास्मिस्टर आडानी टोडल गैस आडानी ग्रीन एनरजी आडानी विलमार S.E.C. सिमेंट ये सभी के सभी इस्टोक आने वाले 2030 तक आपके पैसे को कई गुना दे सकते हैं लेकिन अभी जो है, रिजल्ट आने दीजिए, बारत तरीका इंतिजार करना जरूरी है, क्या सुप्रीम कोर्ट में बहस हो रही है, और इसका रिजल्ट क्या हो रहा है, हम भी देखेंगे, आप भी देखिए, तोड़ा धैर बनाईए, इन्वेस्ट में होने दीजिए, विहा कोर्ट के मानेजर साहिब क्या बताते हैं, क्या जीरा होती है, और क्या सच्चा है यह दोस्तों, जैह हिंज यह भारत पंदिमात रहाएं